कोहरे के दौरान सड़क दुर्घटनाओं की संभावनाएं अधिक बढ़ जाती हैं, जिनको ध्यान में रखते हुए मथुरा के एस पी ट्रैफिक हरेंद्र कुमार द्वारा एन एच आई और पी डब्ल्यू डी विभाग को सड़क किनारे पेड़ों पर बिजली के खंभों पर रिफ्लेक्टर लगाने के लिए पत्र लिखा गया है, ताकि घने कोहरे के दौरान रिफ्लेक्ट के माध्यम से पेड़ और खंभों से वाहनों को टकराने से बचाया जा सके। दरअसल घने कोहरे के दौरान कई बार लोग सड़क किनारे खड़े बिजली के खंभे और पेड़ों से टकरा जाते हैं और बड़े हादसे के शिकार हो जाते हैं। ऐसे हादसों में कई बार लोगों की जान तक चली जाती है। मथुरा यातायात पुलिस की एक अच्छी पहल है। घने कोहरे में सड़क दुर्घटनाओं से बचने के लिए एन एच आई और पी डब्ल्यू डी विभाग को जनपद में सड़क किनारे बिजली के खंभे और विद्युत पोल पर रिफ्लेक्टर लगाने को कहा है। यमुना एक्सप्रेसवे पर भी कोहरे के चलते बड़े वाहनों की स्पीड लिमिट भी निर्धारित कर दी गई है। ऐसे में अस्सी की स्पीड पर चलने वाले वाहनों की लिमिट साठ किलोमीटर प्रति घंटा कर दी है। एक्सप्रेसवे मार्ट टोल पर स्पीडोमीटर के माध्यम से वाहनों की स्पीड सीधे मथुरा यातायात पुलिस के कार्यालय में दर्ज होती है। मथुरा पुलिस द्वारा कोहरे के चलते सड़क दुर्घटनाओं से बचने के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा है।
अक्सर घने कोहरे में सड़क दुर्घटनाएं बढ़ जाती हैं। एक्सप्रेसवे हो या highway, अगर कोहरा घना है तो दुर्घटनाएं होने की संभावना ज़्यादा रहती है। कई बार लोग कोहरे के चलते पेड़ों से टकरा जाते हैं, विद्युत पोल से टकरा जाते हैं और एक बड़े हादसे का शिकार हो जाते हैं। लेकिन मथुरा के एस पी सिटी हरेंद्र कुमार ने एन एच आई और पी डब्ल्यू डी विभाग को पत्र लिखा है कि सड़क के किनारे जो पेड़ हैं, विद्युत पोल हैं, उन पर रिफ्लेक्टर लगाए जाएं। यानी कि ये एक बड़ी पहल है मथुरा यातायात पुलिस की, क्योंकि सड़क दुर्घटनाएं अक्सर कोहरे में होती हैं। कई बार सड़क किनारे जो पेड़ होते हैं पता नहीं चल पाता है और वाहन बड़े हादसे का शिकार हो जाते हैं, जिसे लेकर मथुरा पुलिस द्वारा ये पहल की जा रही है कि कोहरे के दौरान लोग सड़क एक्सीडेंट से, यानी कि रोड एक्सीडेंट से कैसे बचें, इसको लेकर चेतावनी भी दी जा रही है, लोगों को अवेयर भी किया जा रहा है। यानी एक खास तौर पर एक्सप्रेसवे पर भी कोहरे के चलते स्पीड की जो स्पीड की एक लिमिट है वो भी डिसाइड कर दी गई है। अगर भारी वाहन है, अभी तक वो अगर अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलते हैं तो वो साठ किलोमीटर प्रति रफ्तार की घंटा से चलेंगे। मथुरा के क्षेत्र में एक्सप्रेसवे पर माट टोल पर स्पीडोमीटर लगा दिया गया है। उस स्पीडोमीटर का सीधा संबंध मथुरा यातायात पुलिस से है। कोई भी वाहन अगर वहाँ स्पीड लिमिट को क्रॉस करता है, यानी ओवर स्पीड में अगर वाहन को चलाता है, तो उसका चालान और उसकी स्पीड की जानकारी सीधे मथुरा के एस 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 पी यातायात के कार्यालय में होगी। यानी अगर हम बात करें तो मथुरा में अभी हाल ही में ऐसे करीब दो हज़ार चालान एक्सप्रेसवे पर हो चुके हैं। पिछले महीने से अगर अब तक का रिकॉर्ड निकाला जाए तो ये मथुरा पुलिस की एक चेतावनी भी है लोगों को कि कोहरा घना है, ऐसे में वाहनों को सावधानी से चलाएं। घने कोहरे के चलते यातायात पुलिस की पहल पर रिफ्लेक्टर भी पौधों पर, पेड़ों पर लगाए जाएंगे, विद्युत पोलों पर लगाए जाएंगे जो रोड किनारे हैं, ताकि लोगों को चेतावनी के रूप में पता चल सके कि आगे क्या कुछ है। हमें भी उम्मीद है लोग भी जागरूक रहेंगे, सजग रहेंगे और कोहरे के दौरान ऐसी रात्रि के समय दुर्घटनाओं से भी बचेंगे। न्यूज़ पर संतोष सिंह के साथ गोविंद भारद्वाज।